हेलो गाइस तो केसे हैं आप लोग उम्मेद करता हुआ पहले की तरह अच्छे ही होगी ओके तो कापी लोग पूछते रहते हैं कि पीएस थ्री एमुलेटर का क्या हुआ जो बॉक्स विद्रा डेबलप कर रहे थे उसका क्या हुआ उसका कोई अपडेट आया है या फिर नही ता कोई नहीं है तो यह काम अब कर लाव बाक्स विद्रा के डैबलपर जीना स्टाट कर दिया है और उन्हुने एक डैबलपर गाइस खुदी सुन लो recommend क्या के पूरा वीडियो देखना गैस्वीडियो को इसके मत करना है अरे भाई कैसा चल रहा है मैं आपके लिए कुछ नई चीजें लाया हूँ, हम अगले सप्ताह या पांच दिनों के भीतर आगामी पर योजना, PS Emulator के बारे में प्रारंभिक लीक प्रकाशित करने की योजना बना रहे हैं, PS1 और PS2 दोनों का परिक्षण किया जाएगा और PS3 की उपस्तिति के बारे में कुछ लीक है, और मेरे पास developers के बारे में कुछ अच्छी खबर है, हमारे पास एक नया developer है जो हमारे साथ Box Vidra Emulator और अगले प्रोजेक्ट PS Emulator पर काम करेगा और हम वर्तमान में उसे प्रशिक्षित कर रहे हैं और फिर वह काम करना शुरू कर देगी, उसके पास ऐसे विचार हैं जो वास्तव में हमारे projects को बदल देंगे जैसे कि Box Vidra और अगला project नाट की रूप से, इसके अलावा उसने हमें कुछ समस्याओं को हल करने में मदद की और वह अगले project पर आधा काम करेगी, वह Box Vidra Emulator पर बड़े पहमाने पर काम करेगी और वह आपके साथ खुद update, विकास, नई परियोजनाएं और अगले project की leak साजा करेगी, तो आप जानते हैं नई developer एक लड़की होगी, वह वही है जो आपके साथ और समर्थकों के साथ सब कुछ नया साजा करेगी, और जैसा कि मैंने कहा, वह हमारे बीच एक बड़ा हिस्सा होगी सामान्य तोर पर, आप जल्द ही उसके बारे में बहुत कुछ जान जाएंगे, इसके अलावा, वह आज नवीनतम अपडेट का पूर्वा वलोकन करने वाली होगी, और नवीनतम अपडेट आज शाम को जारी किया जाएगा, और बस इतना ही, तो वो मुझे link देने वाले हैं गाईस, तो जैसे ही कोई link निकल के आता है, तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा, पीएस फ़न, पीएस टू और पीएस त्री का, ठीक है, तो बने रही है, हमारे चैनल के साथ जूड़े रही है, ऐसे अपडेट वाले वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर नए हो तो ठीक है